हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं हूँ आपकी हिंदी व्याकरण की टीचर और हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? हम पढ़ रहे हैं व्याकरण। चलिए आज हम पढ़ेंगे बच्चों पार्ट नंबर तीन, जिसका नाम है संज्ञा यानी नाउन। चलिए शुरू करते हैं पढ़ना। बच्चों, इस संसार में प्रत्येक वस्तु का कुछ ना कुछ नाम अवश्य होता है। नाम से ही वस्तु अथवा प्राणियों की पहचान होती है। जैसे मेरा भी नाम है, आपका भी कुछ नाम है, आपके दोस्तों का भी कुछ नाम है, मम्मी पापा का भी नाम है, आप जहाँ रहते हैं उस स्थान का भी नाम है, मेज, कुर्सी, पेन, बोतल, सबका कुछ ना कुछ नाम होता है। विशेष, किसी भी प्राणी, वस्तु, स्थान व भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। बच्चों, इस चित्र को देखिए और इनमें होने वाली गतिविधियों को देखिए और जो नाम लिखे गए आप उन्हें भी देखिए। चलिए पढ़ते हैं एक बार। फूल, लड़का, झूला, आदमी, बच्चे, मोर, लड़की, पेड़, चिड़िया, उल्लू। उपयुक्त चित्र में आपने देखा कि प्रत्येक वस्तु का कुछ ना कुछ नाम अवश्य है। तो बच्चों, आपने क्या समझा? यानी कि हर किसी का कुछ ना कुछ नाम होता है। चलिए इतना तो हम जान गए। अब करने की बारी, नाउ लेट्स डू. चित्रों को देखकर उनके नाम लिखिए। Look at the pictures and write the name. बच्चों, इन चित्रों को देखिए और इनके नाम लिखिए, ठीक है? ये आपका होमवर्क है। संज्ञा क्या है? What is noun? चलिए देखते हैं बच्चों, संज्ञा के तीन भेद होते हैं। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। वेरी गुड। सबसे पहले हम देखेंगे बच्चों व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी प्रॉपर नाउन। ये संज्ञा किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि का बोध कराते हैं। जैसे ये तीन चित्र को देखिए बच्चों, महात्मा गांधी, दूसरा चित्र चार मीनार और तीसरा ऑल्टो कार। बच्चे, इससे क्या समझ में आया? व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी विशेष का बोध जो कराती है वह क्या कहलाती है? वह कहलाती है व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब हम पढ़ेंगे जातिवाचक संज्ञा यानी कि कॉमन नाउन। ये संज्ञा शब्द किसी जाति या समूह के नाम का बोध कराते हैं, जैसे लड़का, शेर, कार। बच्चों, आपने एक बात नोटिस की है, ऊपर भी हमने कार पढ़ा, नीचे भी, लेकिन ऊपर क्या पढ़ा हमने? ऑल्टो कार। नीचे क्या पढ़ी हमने? सिर्फ कार। तो इसमें क्या अंतर है? व्यक्तिवाचक यानी कि विशेष, उस कार का नाम लिया गया था ऑल्टो कार। यहाँ कार कह, कहने से क्या मतलब निकलता है बच्चों? यानी कि सारी कारें। तो ये हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। लड़का कहने से यानी कि लड़के के जितने भी, लड़के की पूरी जात, जितने भी लड़के आ गए इसमें, यहाँ क्योंकि किसी का स्पेसिफिक नाम नहीं लिया गया। जैसे ऊपर था ना महात्मा गांधी, तो वो विशेष था, इसलिए वहां वो था व्यक्तिवाचक संज्ञा। यहाँ लड़का कहने से जातिवाचक यानी कि उसकी पूरी जाति का बोध हो रहा है। अब हम देखते हैं भाववाचक संज्ञा यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन।
ये संज्ञा शब्द गुण, दोष, अवस्था या भाव का बोध कराते हैं। कैसे बच्चों? ये चित्र देखिए, पहला चित्र किसका है? रोती हुई लड़की का, यानी कि रोने का बोध हो रहा है, रोना। दूसरा चित्र छोटे से बालक का है, यानी बचपन। तीसरे चित्र में गुलाब जामुन रखे हैं, यानी कि मिठास। तो बच्चों ये सारे शब्द क्या हुए? रोना, बचपन, मिठास, ये होते हैं भाव। तो इसे कहते हैं हम भाववाचक संज्ञा। बच्चों ये पाठ यही समाप्त होता है। अब हम मिलेंगे आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय बच्चों।